अब जो इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो टॉपिक है वो है यहाँ पे DifferenceBetweenPlantCells and animal cells. तो दोनों के बीच का यहाँ पे हमें डिफरेंस बताना है कि plant cells और animal cells में कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पे डिफरेंशिएट करती हैं। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं सबसे पहले animal cell में। They are generally small in size. तो जो animal cell होता है वो यहाँ पे क्या होता है, छोटा सेल होता है plant cell के मुकाबले। They are usually larger than animal cell. तो जो plant cell होता है वो यहाँ पे animal cell से थोड़ा बड़ा होता है। और animal cell में क्या होता है, सेल वॉल अब्सेंट होता है, क्योंकि ये यहाँ पे मूव कर पाएँगे, ये यहाँ पे क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, बट plant cell यहाँ पे मूव नहीं कर पाता, इसलिए उनके पास क्या होता है, सेल वॉल प्रेजेंट होता है, जैसे कि वो यहाँ पे एटमॉस्फेयर से बच सके, जैसे कि ठंडी पड़ती है, गर्मी पड़ती है, हवा चलती है और बाढ़ आती है, तो इन सब चीज़ से बचने के लिए यहाँ पे प्लांट के पास क्या होता है, सेल वॉल होता है। Vacuoles are small in size. तो एनिमल्स में क्या होता है, वैक्यूल्स होता भी और नहीं भी होता है। वैक्यूल्स यहाँ पे प्रेजेंट होता है, काफ़ी छोटा प्रेजेंट होता है और किसी किसी एनिमल्स में नहीं होता है। और जो plant cells में होता है वैक्यूल्स क्या होता है, काफ़ी बड़ा साइज का होता है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये हमारा यहाँ पे क्या है, पूरा इसका वैक्यूल है और इसलिए यहाँ पे बोला गया large vacuole. Plastids are absent. तो animal cell में यहाँ पे कोई प्लास्टिड्स नहीं होता और plant cell में यहाँ पे क्या होता है, प्लास्टिड्स प्रेजेंट होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो टमाटर में जैसे कि रेड कलर होता है, वो यहाँ पे प्लास्टिड्स की वजह से हो पाता है, जो कि कहाँ पर प्रेजेंट होता है, ये हमारे क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होता है और क्लोरोप्लास्ट में हमारा क्लोरोफिल भी प्रेजेंट होता है। और हमें पता है कि क्लोरोफिल यहाँ पे animal cell में नहीं होता, क्योंकि animal cell यहाँ पे क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस नहीं करते हैं, जबकि plant cell यहाँ पे क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे उनके पास क्या होता है, प्लास्टिड्स होता है। तो वही बात है यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट इज अब्सेंट। तो क्लोरोप्लास्ट यहाँ पे animal cell में क्या होता है, अब्सेंट रहता है और plant cell में यहाँ पे क्या रहता है, प्रेजेंट रहता है। होप आपको यहाँ पे सारे टॉपिक समझ में आ गए होंगे। यहाँ पे जितने भी मैंने यहाँ पे जितने भी पॉइंट यहाँ पे रखे हैं वो आपको यहाँ पर समझ में आ गए होंगे। अब देखते हैं यहाँ पे अपना नेक्स्ट टॉपिक।